आई मिलन की बेला मोहन कुमार दोर निर्देशित 1964 की बारती हिंदी भासा की फिल्म है फिल्म का निर्मान जे उंप्रकास ने किया था शंगीत शंकर जै किसन का है फिल्म में शितारे हैं उनके दुरलब ग्रे किरदारों मेशे एक में राजिंद कुमार शायरा बानो ससी कला और धर्मिंद यह फिल्म बॉक्स आपिस पर सुपरेटेश शाबित हुई फिल्म को तमिल में औरू थाई मककल के नामशे बनाया गया था बात करेंगर फिल्म की कहानी के बारे में तो एक अमीर आदमी तब निराश हो जाता है जब नर्स उसे बताती है कि उसकी पतनी पुस् लाए दी जिसने जड़वा बच्चों को जिन में दिया है अमीर आदमी की उतकरिष्ट बिन्दी पर लच्चमी उसे अपना एक बेटा देने के लिए शेहमत हो जाती है स्याम अपनी गरीब मा के साथ गाउं में बड़ा होता है जबकि उसका जड़वा भाई रंजीत सहर म अपने गोद लिये हुए अमीर माता पिता की देखबाल में बड़ा होता है स्याम छोटे शे गाउं में किसानी का कम करता है एक दिन उसे बताया गया की एक अमीर व्यक्ति मिस्टर चोधरी गाउं में आया है और गरीब किसानों की जमीर हड़पने की यूजना बना रहा है हाला कि उन से मिलने पर श्याम को ऐसास हुआ कि स्री चोधरी एक सहकारी शमीती बनाना चाहते हैं जो इस्तानी किसानों की मदद करेगी क्योंकि वे अपनी फसले बहतर कीमत पर बेंच सकेंगे श्याम स्री चोधरी से जुड़ जाता है और दोनों मिलकर किसानों के जीवन क बेतर बनाने में मदद करते हैं मिस्टर चोधरी की बेटी बर्खा और श्याम को एक दूसरे से प्यार हो जाता है इस बीच रनजीत विदेश शेलोट आता है जल्द ही ये इस पष्ट हो जाता है कि वे भी बर्खा से प्यार करता है और इस से उसके और उसके लंबे समय से जलोवा बच्चे के बीच गलत फेमियां पैदा होने लगती हैं आकिरकार श्याम पर एक अनमहिला रूपा को गरवती करने का आरोप लगाया गया और उस पर पैसे चुराने का भी आरोप लगाया गया आकिरकार श्याम पर लगे आरोप जूटे शाबित हुए रनजीत को अपनी असली पहँचान का पता चलता है और उसे अपनी गलत फेमियों का एशाश भी हो जटता है बात करें अगर फिल्म के मुख कलाकारों के बारे में तो श्याम के रूप में राजिंद कुमार बरका चौधरी के रूप में शायरा बानो रंजीत के रूप में दर्मिंद सिरी चौधरी के रूप में नजीरोशेन, रूपा के रूप में ससी कला, सुलोचना लाटकर लच्मी के रूप में, मुंसी स्रीदर के रूप में शुन्दर, रतनलाल के रूप में मदनपुरी, केसव राणा धरमपाल के रूप में, पुसपा के रूप में उम्ताज बेग इस पिल्म में कुल श्यात गाने हैं पहला है तुम कमशिन हो नादान हो इसको मुहमद रफी ने गाया है दूसरा है ओ शनम तेरे हो गए हम इसको मुहमद रफी और लतामंगेशकर ने गाया है तीसरा है आहा आई मिलन की बेला इसको मुहमद रफी और अश्या बोसले ने गा झाया है शातमाव और अख्री है तुमको हमारी उमर लग जाए इसको लता मंगेशकर ने गया है बात करें अगर फिल्म पेर नामांकर के 바arे में तो उसको तीन नामांकर प्राप्त हुए थे सर्वशिष्ट अबनेता रजिंद कुमार सर्वशिष्ट शायक अबनेता धर्मेंद और सर्वशिष्ट शायक अबनेती शशी कला तो दोस्तों आप लोग वीडियो कैसा लगा पसंदर से लाइक करें अपने दोस्तों के साथ सेर्फ करें हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल फैक्स कीटर जी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबादें